Hello everyone, welcome back to Unexplored Literature. इस वीडियो में हम Literature and Cinema का यूनिट सेकंड कवर करने वाले हैं। अगर आपने फर्स्ट यूनिट नहीं देखा है तो उसके Videos आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से आप उन्हें एक्सेस कर सकते हैं। So all right, without wasting much of your time, let's start the video. हमारा सबसे पहला टॉपिक है origins of cinema as a new art form, कि जो सिनेमा है वो एक न्यू आर्ट फॉर्म के तरीके से कैसे आया। तो जो सिनेमा है वो डायरेक्टली जो अपने ओरिजिन रखता है वो फोटोग्राफी और एक रिवोल्यूशनरी जो डेवलपमेंट हुआ था हिस्ट्री में इमेजेस के को लेकर नाइनटीन सेंचुरी में, उससे रखता है। तो जो वर्जीनिया रेट विक्समैन है वो भी ये चीज़ बताते हैं कि जो सिनेमा है या फिर बोले जो सिनेमा का टूल्स है, मटेरियल्स हैं, those were invented out of desire, ताकि हम क्या कर सके, अपनी विजुअल लाइफ को रिकॉर्ड कर सके, मतलब लाइफ को रिकॉर्ड कर सके विजुअल तरीके से, and to study the movement of animals including humans. तो इन चीज़ों को रिकॉर्ड करने के लिए ये चीज़ें बनाई गई थी जो कि बाद में सिनेमा में यूज़ हुई और एक न्यू आर्ट फॉर्म ये बन गया। And then is the most significant moment in this narrative of origin of cinema is Lumiere brothers public display of cinematography. तो ये जो ब्रदर्स थे इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। इन पेरिस इन 1895 इन्होंने अपना सिनेमाटोग्राफी का जो डिस्प्ले है वो दिखाया, जिससे कि काफ़ी डेवलपमेंट हुआ हमारे सिनेमा के अंदर। तो लुइस और जो अगस्ते ल्यूमिरे हैं ये फ्रेंच इन्वेंटर्स और एंटरप्रेन्योर्स हैं जिन्होंने क्या करा था, डिवाइस कंबाइनिंग कैमरा और प्रोजेक्टर यूज़ करके मतलब एक पाथ ब्रेकिंग हिस्ट्री डेवलप कर दी थी सिनेमा की। आगे हम बात करते हैं कि सिनेमा किस तरीके से जो ट्रेडिशनल फंक्शंस है आर्ट के उसको क्वेश्चन करता है। तो जो हमारा सिनेमा है ना उसका बहुत ज़्यादा हैवी रिलायंस है टेक्नोलॉजी के ऊपर, इसलिए सिनेमा को पहले तो आर्ट ही नहीं माना जाता था एंड it was consider कि भाई ये तो बहुत सारी चीज़ों को यूज़ करता है तो ये कोई ऑर्गेनिक प्रोडक्ट नहीं हुआ। एंड आर्ट इज समथिंग जो आपके इंटरनली निकल के आती है, उसमें किसी डिवाइस का ज़रूरत नहीं होता। तो वो चीज़ यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ की गई थी। This resistance to cinema as a legitimate art form reduced over time as a technical innovation and artistic creativity were no longer deemed mutually exclusive sphere of human endeavors. तो उसके बाद क्या हुआ था, बहुत लेट इसको एक लेजिटिमेट आर्ट का दर्जा मिला था, तब ये चीज़ें you know थोड़ा रिड्यूस की गई टाइम के साथ, और आर्टिस्टिक क्रिएटिविटी है जो वो सिनेमा के अंदर लाई गई, तब लोगों ने इस चीज़ का बिलीव किया कि भाई हाँ फिल्म मेकिंग है जो वो भी एक आर्ट है like any other art form. फिर हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है साइलेंट सिनेमा, कि जो साइलेंट सिनेमा था, मतलब उस टाइम पे पहले क्या होता था कि पहले ना बिना आवाज़ की फिल्में बनती थी, कोई करेक्टर बोलता नहीं था, जस्ट हमें स्क्रीन पे वो चलते हुए दिखते थे। तो उस चीज़ को ऐसे बोला जाता था कि भाई यहाँ पे कोई डायलॉग्स नहीं है या फिर बिल्कुल म्यूट एक्सपीरियंस रहा होगा। क्या ही एक्सपीरियंस जब आपको सुन नहीं रहा वो क्या बोल रहे हैं, तो क्या ही एक्सपीरियंस रहता है आपका जब आप उस चीज़ को अंडरस्टैंड ही नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन वो एक बहुत ही गलत परसेप्शन है चीज़ों का।
And often the screening of a film in auditorium would be accompanied, मतलब कि जब वो ऑडिटोरियम में स्क्रीनिंग होता था उसके साथ और सारे जो ऑर्केस्ट्रा होता है या फिर साउंड ट्रैक्स हैं, मतलब कि साथ में इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह भी बजाए जाते थे, तो बिल्कुल ऐसा म्यूट एक्सपीरियंस नहीं था और सारी चीज़ें भी थी उसके साथ। तो साइलेंट सिनेमा का मतलब ये नहीं कि बस चुपचाप लोग उनको ताड़ रहे हैं स्क्रीन पे, ऐसे स्क्रीन वाले अपना प्ले किए जा रहे हैं, तो वो चीज़ नहीं होता था, अच्छा एक्सपीरियंस रहता था उनका। And it was you know joined by some musical चीज़ें भी कि कुछ ऑर्केस्ट्रा करवा दिए साथ में या फिर कुछ piano and stuff like that, तो वो चीज़ें भी रहती थी साथ में ताकि जो ऑडियंस है वो एंगेज रहे। Then another recognisable feature of silent cinema was that कि वो यूज़ करते थे इंटर इंटरटाइटल्स। इसका मतलब क्या होता है कि आप रेगुलर इंटरवल्स पे फिल्म के अंदर कुछ टाइटल कार्ड शो करते हैं ताकि आप नरेटिव का जो कमेंट्री है और जो डायलॉग्स हैं वो अपने ऑडियंस तक पहुंचा सके कि भाई ये चल रहा है बीच में, अगर आप थोड़ा सा समझ नहीं पाए हैं तो, तो पूरा जो ऑडियंस को कन्वे कर देते थे, अपना डायलॉग बोल लो या फिर पूरा जो भी सीन है उसको एक्सप्रेस कर देते थे थ्रू दिस इंटरटाइटल्स। फिर है the mechanical reproduction from the original to the copy and withering of the artwork's aura. तो एक जो सेंट्रल प्रेमाइस है the art, the work of art in the age of mechanical reproduction, ये एक बहुत ही वेल साइटेड एसे है बाय अ जर्मन फिलोसफर और कल्चरल थियोरिस्ट Walter Benjamin. ठीक है, तो and it is about the rise of mechanical reproduction that undermines the importance of certain outdated concepts that we typically associate with the art. तो यहाँ पे क्या बताया गया है इन शॉर्ट कि हम सिनेमा को कैसे देखते हैं कि भाई ये तो बहुत मैकेनिकल रिप्रोडक्शन है, ये बहुत ही मतलब किस तरीके की भी टेक्नोलॉजी से निकल के आ रही है वो आर्ट, ये मैंने पहले बात की थी। तो ये हम बहुत ही आउटडेटेड सा एक एसोसिएशन होता है ना जो आर्ट का कि creative genius, eternal value, mystery, उन चीज़ों से हम लिंक कर रहे हैं। But art is not like that. Art आप किसी चीज़ से भी निकाल सकते हैं, आप टेक्नोलॉजी का यूज़ करके भी कुछ नया बना सकते हैं, तो वो चीज़ें आपको कंसिडर करनी पड़ेगी। Then only cinema will be a art to you. What mechanical reproduction does is to substitute the signal, uh, sorry, singular authoritative text with a multiplicity of copies such that these copies become available for consumption and even appropriation in one specific socio-political context. फिर ये बोलते हैं कि क्या रहता है, ये मैकेनिकल रिप्रोडक्शन की वजह से कॉपीज बहुत सारी बन जाती हैं, आपको ये नहीं समझ आता क्या चीज़ ओरिजिनल थी, फिर उसका डुप्लीकेट चीज़ उससे भी ज़्यादा ओरिजिनल लगता है आपको। तो एक जो आर्ट को बोला जाता है ना बहुत ही प्योर फॉर्म, बहुत ही मिस्टीरियस, वो चीज़ें हैं जो फिर सिनेमा का केस में थोड़ी सी धुंधली पड़ जाती हैं और इंसान फिर समझ नहीं पाता कि क्या ही एक थिन लाइन है, हम किस चीज़ को आर्ट माने किसको ना माने, वो फिर कन्फ्यूज़न है जो आपकी स्टार्ट होती है। फिर जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस करा कि जो फिल्म है वो कैसे अलग है दूसरी आर्ट फॉर्म से, तो इसमें हम बात करेंगे स्टेज एक्टर और स्क्रीन एक्टर की। जो बेंजामिन है वो नैरो करते हैं अपने फोकस को ऑन द फिल्म्स कि ना बहुत ही रिप्रेजेंटेटिव एग्जाम्पल है of mechanically reproduced art in the contemporary era. ठीक है, तो इस चीज़ को भी बोलते हैं कि हम जो टेक्नोलॉजी है उसका यूज़ करके हम एक नया आर्ट बना रहे हैं। Then is he compare the artistic performance of a stage actor and a screen actor to explore the multiple ways of cinema and distinctive from other pre existing more established art forms. कि जो स्क्रीन एक्टर है या फिर कहीं स्टेज एक्टर है वो क्या कर रहा है, जो पिछला आर्ट था, जो एक हमारा कंसेप्शन बन गया था ना प्रॉपर कि ये आर्ट होता है, तो उस चीज़ से हट के पूरा ऐसा ब्लड एंड फ्लैश वाला एक्टर आपको स्टेज पे अपना आर्ट दिखाता है, जो कि पहले मतलब एक तरीके से यू नो, एक स्टेज पे तो एक सीन अलग चीज़ रहता है कि आपको लाइव दिख रहा है एक वो, तो उसको रिकॉर्ड करके फिर आप एक स्क्रीन पे प्ले कर रहे हो, तो दैट इज़ ऑल्सो टैलेंट, क्योंकि आपने एक लाइव आदमी को ही तो रिकॉर्ड किया है ना। तो उस चीज़ को भी ये दिखाना चाहते हैं कि इसको आर्ट ही नहीं कंसिडर किया जाता था, बोलते थे कि भाई टेक्नोलॉजी का यूज़ है, ये कैसा आर्ट हुआ। तो वो चीज़ें हैं जो वो बेंजामिन बार बार इसको हाईलाइट करते हैं कि भैया ये भी आर्ट है, इसको मान लो। फिर हमारा लास्ट टॉपिक है द फिल्म एंड साइको एनालिसिस। इसमें बेंजामिन बात करते हैं आर्ट फॉर्म्स की। जो आर्ट फॉर्म्स होते हैं वो हमारा फील्ड ऑफ परसेप्शन है जो उसको एनरिच करते हैं। अगर फ्रूडियन थियोरी के अकॉर्डिंग हम बात करें तो साइको एनालिसिस की बात करते हैं यहाँ पे। साइको एनालिसिस बेसिकली क्या होता है, एक मेथड होता है फॉर ट्रीटिंग मेंटल इलनेस। ठीक है, तो उस चीज़ से भी थोड़ा रिलेट करके बोला गया है कि जो आर्ट फॉर्म्स हैं वो हमें सोचने की क्षमता देते हैं, हमें नया सोचने पे मजबूर करते हैं, फिर हमारे जो थॉट्स हैं उनको भी ब्रॉड करते हैं। तो वो सारी चीज़ों को यहाँ पे इन्होंने द फिल्म एंड साइको एनालिसिस वाले सेक्शन में कवर किया है और बताया है कि कितना इंपॉर्टेंट है आर्ट फॉर्म्स को एक्सप्लोर करना। तो इस तरीके से आपका जो यूनिट सेकंड है वो भी कवर होता है। आई होप आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो उससे आप पूछ सकते हैं, I will answer that. And please don't forget to like the video and subscribe the channel. आप लिटरली आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं चैनल को। I was just looking into the analysis, उसमें 98 या फिर आई डोंट नो 95 या 98% यूज़र्स ऐसे हैं, यूज़र्स नहीं बोलेंगे व्यूअर्स, व्यूअर्स ऐसे हैं जो चैनल ही सब्सक्राइब नहीं करते हैं। आई डोंट नो लाइक यार तुम्हारा क्या जा रहा है, you will just motivate the creator you know. तो प्लीज़ थोड़ा सा इस चीज़ को भी देखा करो, आपका एक सेकेंड लगता है लेकिन जो क्रिएटर है वो मोटिवेट हो जाता है उस चीज़ से। All right, so I will meet you in the next video. Till then take care, stay happy, stay healthy.